हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। मेरा नाम Santosh Pant है और मैं एक प्रोफेशनल Medical Coder हूँ USHealthcare Process में। यह चैनल जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया, मैंने स्टार्ट किया है उन बिगिनर्स के लिए जो इस MedicalBilling प्रोसेस में आना चाहते हैं, इसे सीखना चाहते हैं। तो पहले चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि बेसिक्स चीज़ों को क्या कहा जाता है। आज हम कुछ और चीज़ों के बारे में जानेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को बिना बिना कोई समय गंवाए हुए। चलिए अब हम जानते हैं PCP क्या होता है, प्राइमरी केयर फिजिशियन। देखिए, हमें इसको अच्छे से याद कर लेना है क्योंकि यह टर्म PCP बार बार हमारे आगे आने वाली ट्रेनिंग में यूज़ होगी और जब हम काम करेंगे तो भी ये बहुत यूज़ होगा। तो हम जान लेते हैं कि प्राइमरी केयर फिजिशियन PCP क्या होता है। A doctor who see the patient for the first time for a disease or illness and refer it to a specialist, some kind of insurance plan must require a PCP. अब देखिए, यूएस में कई तरह के इंश्योरेंस प्लान हैं, लेकिन जो सबसे पॉपुलर प्लान्स यूएस में हैं उन्हें उनके बारे में हम डिटेल में आगे जानेंगे। लेकिन मैं उन्हें बता देता हूं कि जब भी वो इंश्योरेंस प्लान कोई पेशेंट या कोई व्यक्ति लेने के लिए जाता है तो इंश्योरेंस कंपनी प्लान लेते समय उनसे पूछती है कि वो एक PCP किसे चूज़ करना चाहेंगे। That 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 means primary care physician किसे चूज़ करना चाहेंगे। वो इंश्योरेंस प्लान लेते समय पेशेंट को ये बताना होगा कि किसी भी ट्रीटमेंट या उसको कोई बीमारी होती है या ट्रीटमेंट करना है या कोई सिम्टम उसे दिख रहे हैं जिसका उसको इलाज चाहिए, उसके लिए वो सबसे पहले एक पर्टिकुलर डॉक्टर के पास जाएगा जो वो अपने इंश्योरेंस लेते समय डिसाइड करेगा और सबसे पहले उसे उसी डॉक्टर के पास जाना है। उसे कहा जाता है प्राइमरी केयर फिजिशियन PCP। अब इंश्योरेंस पेशेंट ने ले लिया, उसके बाद जब भी उसे कोई प्रॉब्लम होगी या उसके फैमिली मेम्बर अगर इस प्लान में कवर करते हैं तो उसके फैमिली मेम्बर जाते हैं डॉक्टर के पास, तो सबसे पहले वह अपने PCP के पास जाएंगे और अपने सिम्टम्स वगैरह उसे बताएंगे। PCP जनरली हमारे यहाँ अगर मैं इंडिया से कंपेयर करूँ तो हमारे यहाँ जैसे कहते, कहा जाता है कि फैमिली डॉक्टर। तो फैमिली डॉक्टर क्या होता है, पहले बुखार वगैरह होता है किसी को भी, हमारे फैमिली में कैसे होता है बच्चों को, तो सबसे पहले फैमिली डॉक्टर से कंसल्ट किया जाता है। अगर फैमिली डॉक्टर उसे कुछ दवाई देकर या कुछ नॉर्मल ट्रीटमेंट देकर ठीक कर पाता है तो ठीक है, अगर वो नहीं कर पाता है तो वो एक Specialist को रेफर कर देता है। इसी प्रकार PCP जो होता है, पेशेंट ने अगर एक प्लान चूज़ किया है जहां PCP चूज़ करना कंपलसरी है, तो वो सबसे पहले PCP के पास जाएगा। PCP कोशिश करेगा अपनी दवाई या अपनी कंसल्टेशन से उसे ठीक करने की। अगर वह उसे नहीं कर पाता है तो वो उस पेशेंट को रेफर कर देगा एक Specialist के पास। लाइक अगर PCP है वो एक जनरल फिजिशियन होता है, यूजुअली जनरल फिजिशियन होता है, Specialist भी हो सकता है। अब वह किसी को हार्ट पेन है, अब डॉक्टर के पास शायद अल्ट्रासाउंड मशीन्स या किसी भी तरह का रेडियोलॉजी करने की मशीन्स या एमआरआई करने का मशीन ना हो, तो वह क्या करेगा, वह उस पेशेंट को रेफ़र कर देगा एक कार्डियोलॉजिस्ट के पास। अब हम इसके बारे में आगे जानेंगे। देखिए आगे क्या है।
अब जान लेते हैं Specialist कौन होते हैं। The doctors who are specialized to treat a particular type of disease or organ like cardiologist, pediatrician, gynecologist, etc. देखिए Specialist कौन होते हैं? एक हो गए हमारे PCP जो सबसे पहले पेशेंट के पास जाएंगे। अब PCP अगर उस ट्रीटमेंट को नहीं कर पा रहा है या वह चाहता है कि एक Specialist को रेफर कर दिया जाए जो अच्छे से जो जो उस पर्टिकुलर बीमारी या उस बॉडी ऑर्गन के बारे में स्पेशलाइज है, उसने अच्छे से उसके बारे में सीखा हुआ है। जैसे डॉक्टर्स तो काफ़ी होते हैं, लेकिन डॉक्टर्स को भी एक पर्टिकुलर फील्ड में या एक ऑर्गन के ऊपर या एक बीमारी के ऊपर स्पेशलाइजेशन करना होता है। जैसे कि कार्डियोलॉजिस्ट होता है, वो कार्डियोलॉजिस्ट जो होता है वो हार्ट का Specialist होता है, तो हार्ट के बारे में वो अच्छे से ट्रीट कर सकता है पेशेंट को। पीडियाट्रिशियन जो होते हैं वो बच्चों के डॉक्टर होते हैं, वो बच्चों के सिम्टम, बच्चों की बीमारी के बारे में अच्छे से जान के होते हैं, वो उस चीज़ के एक्सपर्ट होते हैं, तो वो पीडियाट्रिशियन बच्चों को अच्छे से ट्रीट कर सकते हैं। गायनोलॉजिस्ट जो होती हैं वो फीमेल्स के डॉक्टर होते हैं, वो फीमेल्स के बारे में अच्छे जानते हैं, तो वो कर सकते हैं, उनको अच्छे से ट्रीट कर सकते हैं। तो क्या होता है, जो PCP होता है वो पेशेंट्स को रेफर कर देता है Specialist के पास, और Specialist उस पर्टिकुलर ऑर्गन का जो Specialist होता है या उस पर्टिकुलर डिजीज़ का हो सकता है। जैसे कि मान के चलिए कोई कैंसर Specialist है तो वो कैंसर Specialist होगा, कोई हार्ट Specialist है या कोई पेन मैनेजमेंट डॉक्टर है, वो पेन को अच्छे से समझता है। तो जो PCP होगा हमारा प्राइमरी केयर फिजिशियन, वो एक Specialist को रेफर कर देगा और Specialist फिर उसका ट्रीटमेंट करेगा। अब इसी से आगे और टर्म्स निकलेगी, उसके बारे में हम आगे की वीडियो में जानते हैं। Referral, अब Referral क्या होता है ये भी हमारा आगे बहुत यूज़ होने वाला है, इसलिए हम इसको बेसिक्स में डाल रहे हैं, इसको मैं बेसिक्स के बारे में आपको बता रहा हूँ। Referral, some insurance plans require a referral from the PCP before seen by a specialist. Specialist need referral from patient's PCP. That means कि अब एक PCP जो डॉक्टर है, जो मेन डॉक्टर है, जो उसका प्राइमरी केयर फिजिशियन है एक पेशेंट का, वो एक Specialist के पास पेशेंट को रेफर कर देता है। तो अगर इंश्योरेंस कंपनी को अब ये चाहिए कि ये है तो इसका PCP नहीं है, उसे अगर Specialist से ट्रीटमेंट चाहिए तो उसे पेशेंट के प्राइमरी केयर फिजिशियन से एक Referral चाहिए होगा। एक तरह का वो लेटर हो सकता है जिसमें वो कह देगा कि ये पेशेंट को ये सिम्टम है और ये प्रॉब्लम है और इसको मुझे लग रहा है कि जैसे अगर पेशेंट को हार्ट प्रॉब्लम है तो बोलेगा कि हार्ट प्रॉब्लम है, अब मैं आप स्पेशलाइज हो हार्ट प्रॉब्लम्स के लिए तो मैं आपको रेफर कर रहा हूँ, प्लीज़ मेरे पेशेंट के इन सिम्टम्स के ऊपर इसका ट्रीटमेंट कीजिए। तो जब Specialist इंश्योरेंस कंपनी को क्लेम भेजेगा तब इंश्योरेंस कंपनी Specialist डॉक्टर से Referral मांगेगी कि अगर आपके पास पेशेंट आया है तो क्या उसे PCP ने रेफर किया है या आपके पास डायरेक्टली आ गया। तो कुछ इंश्योरेंस प्लान रिस्ट्रिक्ट करते हैं पेशेंट्स को कि वो डायरेक्टली Specialist के पास ना जाएं, पहले अपने PCP के पास जाएं और PCP एक Referral लेटर इशू करे Specialist को, और Specialist उस लेटर के बिहाफ पे अपने क्लेम्स को सबमिट करेगा। अगर हम Referral नहीं ऑब्टेन करेंगे, जैसे कि अगर हम बिलिंग कर रहे हैं एक Specialist की और उस वह PCP नहीं है पेशेंट का, तो हमें क्लेम्स के साथ Referral ज़रूर इंक्लूड करना पड़ेगा, अदरवाइज़ हमारा क्लेम Referral के लिए डिनाई हो सकता है। तो Referral इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है और काफ़ी काफ़ी डिनाइल आते हैं इसके हमारे, तो हम कोशिश करते हैं कि Referral को ऑब्टेन किया जाए MedicalBilling प्रोसेस में। हमारा मोटिव यही होता है कि हम डिनाइल्स को कम से कम मिनिमाइज़ कर सकें। तो चलिए आगे हम देखते हैं अब क्या है Authorization. Authorization क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। Authorization जैसे कि हम इसके वर्ड से मीनिंग ना पा रहे हैं, किसी तरह का एक ऑथराइज करना किसी चीज़ को। अब इसकी पहले डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Insurance companies ask for authorization from the provider before a major treatment, test or surgery. Without taking prior authorization, claims can be denied. अब ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जो हमारे एआर प्रोसेस में आप कह सकते हैं Account Receivable प्रोसेस में डिनाइल्स आते हैं। अगर हम कोई ट्रीटमेंट पेशेंट को दे रहे हैं जिसके लिए उसकी प्लान के अंदर इंश्योरेंस कंपनी ने ये पहले ही डिफाइन किया हुआ है कि अगर आप ये ट्रीटमेंट लेने जाते हैं डॉक्टर से तो पहले आपको Authorization लेना पड़ेगा इंश्योरेंस कंपनी से, मतलब कि वो आपको देखना पड़ेगा कि ये प्लान कवर होता है आपके प्लान में या नहीं होता है। तो ये रिस्पॉन्सिबिलिटी जनरली डॉक्टर्स की, प्रोवाइडर्स की होती है कि वो किसी पर्टिकुलर मेजर, जनरली जो Authorization होता है ये मेजर ट्रीटमेंट्स के लिए या मेजर टेस्ट के लिए किया जाता है। तो अगर डॉक्टर पेशेंट का कोई मेजर टेस्ट कर रहा है, वो एक एमआरआई हो सकता है, एकोकार्डियोग्राम हो सकता है, वो किसी तरह का अल्ट्रासाउंड हो सकता है, या कोई जैसे कि कोई रिप्लेसमेंट सर्जरी हो सकती है, कोई टोटल बॉडी ट्रांसप्लांटेशन हो सकता है किसी बॉडी पार्ट का, टोटल नी रिप्लेसमेंट हो सकता है, या हार्ट ओपन हार्ट सर्जरी हो सकती है। किसी भी तरह का मेजर ट्रीटमेंट अगर पेशेंट का होने वाला है तो इंश्योरेंस कंपनी से पहले ही ये कंफर्म किया जाता है कि यह बेनिफिट पेशेंट के प्लान में कवर करता है या नहीं करता है। उसके लिए एक स्पेशल स्पेशलाइज्ड एक डिपार्टमेंट हैंडल किया जाता है जहाँ पे ये डिपार्टमेंट का काम होता है इंश्योरेंस कंपनी से Authorization लेना। जैसे अगर किसी पेशेंट का पंद्रह दिन बाद एक सर्जरी प्लान हुआ है तो जो Authorization डिपार्टमेंट होगा वो Authorization डिपार्टमेंट इंश्योरेंस कंपनी को कॉल करेगा, पेशेंट की सभी डिटेल्स देगा और वह प्रोसीजर जिसकी पॉसिबिलिटी है होने के, वो एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, इंश्योरेंस कंपनी से बोलेगा कि इसको पेशेंट को ये डिजीजेस हैं और ये इसका ट्रीटमेंट होने वाला है, आप मुझे बताइए कि ये इसका जो सर्जरी है या टेस्ट है ये इसको ऑथराइज होगा या नहीं होगा। तो इंश्योरेंस कंपनी उसके सभी डॉक्यूमेंट्स को देखेगी, उसके ट्रीटमेंट देखेगी, अगर उसका कोई PCP होगा PCP से कंफर्म करेगी कि हाँ इसे काफ़ी दिनों से, जैसे अब हम एग्जांपल ले लेते हैं, किसी पेशेंट को काफ़ी दिनों से हार्ट प्रॉब्लम है और पेशेंट का एमआरआई भी किया गया, सब कुछ किया गया और अब ये डिसाइड हो गया है कि पेशेंट का एक हार्ट सर्जरी करना होगा, तो इंश्योरेंस कंपनी वो सभी डॉक्यूमेंट्स को रिव्यू करेगी और अगर उसे लगता है कि हाँ यह बहुत ही नेसेसरी है पेशेंट को ट्रीटमेंट देना, तो वो ऑथोराइज कर देगी और एक Authorization आप एक लेटर भी इशू कर सकती है या एक नंबर भी दे सकती है, उस बेसिस पे वो ऑथोराइज कर देगी स्टेटमेंट को। उस अगर क्लेम्स का Authorization ले लिया गया है तो इंश्योरेंस कंपनी उसका डॉक्टर को पेमेंट कर देगी जितना भी उसका पेमेंट होना होगा। अगर पेशेंट इंश्योरेंस कंपनी से कंसल्ट नहीं किया गया और हमने डायरेक्टली एक मेजर इंश्योरेंस मेजर क्लेम इंश्योरेंस को बिल कर दिया तो इंश्योरेंस चांसेस है कि इंश्योरेंस को डिनाई कर दे कि आपने पूछा क्यों नहीं, फिर हमको शायद उसका फिर थोड़ा प्रोसेस लंबा हो जाए और हमारी पेमेंट अटक भी सकती है। तो इसके लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि हम पहले ही Authorization ऑब्टेन कर लें इंश्योरेंस कंपनी से। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही काफ़ी है। अब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगा। बस मैं आप लोगों से ये चाहता हूँ कि आप मेरी वीडियो को subscribe करें, मेरे चैनल को, मेरी वीडियो को लाइक करें और कुछ अगर गलती या कमी रह गई है तो वो कमेंट्स में मुझे बताएं। और इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहूँगा फ्यूचर भी। बस आप मेरे चैनल को subscribe करिए और साथ में रहिए हमारे। हम सब मिलकर सीखेंगे medical billing and coding. Thank you.